हेलो दोस्तों, welcome to road to IIT. और जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि अभी हम हमारा JEE Mains 2020 rank booster question series पढ़ रहे हैं, ठीक है। और हर रोज़ साढ़े छः बजे हमारा लेक्चर आ जाता है। आज हमारा फोर्थ चैप्टर जो हमने स्टार्ट किया था which is Quadratic Equation, उसमें आज हमारा लास्ट लेक्चर है, ठीक है। और इसके बाद हम हमारा फिफ्थ चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, that is that will be going to be probability, ठीक है। प्रोबेबिलिटी हम लोग करने वाले हैं और उस पर भी हम लोग almost four to five lecture conduct करेंगे, ठीक है। इससे पहले हम लोग कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री और trigonometry and one more chapter we have done that is complex number. तो तीन चैप्टर हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, आज चौथा चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा और नेक्स्ट लेक्चर से हम लोग प्रोबेबिलिटी करेंगे। So I request you all कि सब प्रोबेबिलिटी पढ़ के आए, ठीक है। ओके, तो चलिए आज के हम दो क्वेश्चन जो हम करने वाले हैं वो देखते हैं। बहुत ही सुंदर क्वेश्चन लिए मैंने, JEE Advance 2016 में आया हुआ ये क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से समझना, ठीक है। बोला गया है minus pi by six less than theta less than minus pi by twelve, interval दे दिया है, ठीक है, नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं। Suppose alpha one and beta one are the roots of equation this, मतलब कि alpha one and beta one are the roots of equation x square minus two x sec x plus one is equal to zero, ठीक है। तो इसके रूट्स क्या हो जाएंगे आप मुझे बताइए। इसके रूट्स हो जाएंगे माइनस बी प्लस और minus square root of b square minus four a c upon two a, no problem. अब यहाँ पे माइनस बी की जगह आ जाएगा माइनस टू सेक अल्फा, तो ये यहाँ minus two sec x, okay, plus और minus square root of minus two sec x का होल स्क्वायर, माइनस लिखने के बाद फोर, ए की जगह आ जाएगा यहाँ पे देखिए क्या है वन और सी भी क्या है वन, ठीक है, सी भी क्या है one, divided by two a, two a मतलब two into one, okay no problem. अब नेक्स्ट पेज पे चला जाता हूँ मैं, क्या हो जाएगा देखिए, यहाँ पे हो जाएगा minus minus plus two sec x, two sec x plus और माइनस, यहाँ पे हो जाएगा four sec square x plus four under root में, अंडर रूट में four sec square x plus one divided by नीचे आ जाएगा टू, नीचे आ जाएगा सिर्फ टू, नो प्रॉब्लम। यहाँ पे टू सेक एक्स प्लस और माइनस फोर, यहाँ पे फोर था, देखो यहाँ पे क्या है फोर है, फोर यहाँ से कॉमन आ जाएगा तो बाहर आ जाएगा two under root of sec square x plus one that is tan square x by two. अब आ, ये जो टू है ये एक दूसरे को मार डालेंगे, ये दोनों कैंसिल, तो मेरा फाइनल आंसर आ जाएगा सेक एक्स, स्क्वायर रूट हटाने से प्लस और माइनस आएगा, यहाँ पे ऑलरेडी प्लस और माइनस है तो ये हो जाएगा प्लस और minus tan x, sec x plus और माइनस टेन एक्स, ठीक है। ये मेरा हो जाएगा फर्स्ट का सॉल्यूशन, ओके।
एक्चुअली यहाँ पे अल्फा है तो मेरा आंसर हो जाएगा sec sec x plus tan x, no problem. चलो तो अब नेक्स्ट चीज़ है जो मुझे है वो दी गई है कि alpha two and beta two are the roots of this equation x square plus two x tan theta minus one is equal to zero. तो अब इसका लिखते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा देखो, इसके लिए x square plus two x tan theta minus one is equal to zero. This two, this two are alpha one and beta one. अभी मैंने वो पता नहीं किया कि कौन सा अल्फा वन लेना है कौन सा beta one, that is the task only. आपको लग रहा होगा कि यार ये तो रूट्स निकालना तो बहुत ईजी है, लेकिन हमें अल्टीमेटली पूछा क्या है पता है, हमें ये बोला है alpha one greater than beta one, alpha two greater than beta two, और पूछा है अल्फा वन प्लस बीटा टू। तो हमारा रियल टास्क वही है कि हमें alpha one and beta one, alpha two and beta two find करना है, ठीक है। जबकि हमारे पास तो अभी ये है, ये दोनों है। अब इसमें से एक अल्फा वन है और एक बीटा वन है, वो कौन सा होगा वो ही हमारा रियल टास्क है। तो आगे बढ़ने से पहले इसका एक रूट फाइंड कर लेते हैं। इसके रूट्स क्या दिए गए हमें, अल्फा टू बीटा टू, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो ये आ जाएगा हमारा alpha two beta two minus b, that is minus two tan theta. Actually यहाँ एक्स की जगह थीटा आएगा क्योंकि हमारा वेरिएबल क्या है, थीटा है। यहाँ पे भी इन लोगों को थीटा लिखना चाहिए था, ये क्वेश्चन में मिस्टेक है। हमारा वेरिएबल क्या है, थीटा है, तो अल्टीमेटली यहाँ पे भी क्या आएगा, थीटा। रूट्स तो सेम ही रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। माइनस टेन थीटा क्योंकि माइनस बी है, माइनस बी प्लस और minus square root of b square, b square मतलब माइनस टू टेन थीटा का square minus four a c, a c क्या है वन, ये भी वन है, ये भी सी क्या है माइनस वन है, ध्यान से देखो सी क्या है माइनस वन, तो यहाँ पे माइनस आएगा तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस वन, नीचे आ जाएगा हमारा two theta, two a, two a क्या है वन, नो प्रॉब्लम। तो ये मेरा हो जाएगा minus two tan theta plus और माइनस, यहाँ से फोर फोर बाहर स्क्वायर रूट क्या आ जाएगा टू, यहाँ पे हो जाएगा tan square theta plus one that is sec square theta, तो ये हो जाएगा सेक थीटा बाई टू तो है ही, तो ये मेरा हो जाएगा माइनस टेन थीटा प्लस और माइनस सेक थीटा, ठीक है। तो ये मुझे मिल गया, मेरा क्या मिल गया, ये मुझे alpha two and beta two, ठीक है। मुझे अब चार रूट्स पता चल गए, लेकिन कौन इसमें कौन सा रूट है वो हमें फाइंड करना है। उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो स्टेप है वो हमें दिया गया है यहाँ पे कि alpha one greater than beta one, alpha two greater than beta two, उसका हमें यूज करना है। क्या बोला है, alpha one greater than beta one, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब तो पहले इसके लिए हम थोड़ा सेक और टेन थीटा देख लेते हैं कि इंटरवल में क्या होगा। क्यों? क्योंकि हमारा हर चीज़ सेक टेन थीटा में ही खेल रहा है। तो पहले हमें इंटरवल पता होना चाहिए। इंटरवल हमें दिया है minus pi by six less than theta less than minus pi by twelve. अब आप मुझे बताओ ये कहाँ आएगा। ये अगर मैं यूनिट सर्कल ड्रॉ करता हूँ तो माइनस पाई बाय सिक्स आएगा यहाँ पर कहीं पर, Sorry minus pi by twelve यहाँ कहीं पे आएगा और माइनस पाई बाय सिक्स यहाँ कहीं पे आएगा। माइनस पाई बाय सिक्स मतलब क्या होता है, minus thirty degree, minus pi by twelve मतलब पंद्रह डिग्री, तो ये माइनस में पंद्रह डिग्री यहाँ आएगा। This is minus pi pi by twelve and this is pi by six, okay minus pi by six. अब आप मुझे बताओ, हमें टेन थीटा सेक थीटा चाहिए और टेन थीटा चाहिए, तो अगर मैं यहाँ पे सेक थीटा अप्लाई करता हूँ, मतलब sec of minus pi by six theta sec of minus pi by twelve. अब एक चीज़ मुझे बताओ कि इन, आ, जो साइन है, जब भी हम आ, कोई भी इंटरवल, कोई भी यूनिट पे, कोई भी इंटरवल पे अगर हम फंक्शन अप्लाई करते हैं, तो अगर वो इंक्रीजिंग फंक्शन होता है, ठीक है, इंक्रीजिंग फंक्शन होता है, तो वैल्यू उसकी आ, जो साइन होती है इनइक्वलिटी थी वो सेम रहती है, ठीक है। अगर फंक्शन इंक्रीजिंग फंक्शन है, ठीक है, याद रखना ये, तो इनइक्वलिटी जो है, inequality sign will be same, बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये। और अगर फंक्शन डिक्रीजिंग फंक्शन है then inequality sign will changed, ठीक है, तो वो चेंज हो जाता है। अब आप मुझे बताओ सेक यहाँ पे कैसा फंक्शन है, तो सेक हमें पता है कि सेक यहाँ पे होता है, आप मुझे बताओ सेक यहाँ पे क्या होता है, वन होता है, ठीक है, और यहाँ जाते जाते सेक क्या हो जाता है, यहाँ पे सेक जाते जाते हो जाता है इन्फिनिटी, ठीक है। तो मतलब ये कैसा फंक्शन हुआ, ठीक है, ध्यान से सोच के बताना, यहाँ जीरो होता है तो ये इन्फिनिटी होता है, तो ये कैसा फंक्शन हुआ, ये हुआ यहाँ से यहाँ जाते जाते इंक्रीजिंग फंक्शन, ठीक है। और हमें चाहिए minus pi by six to pi by twelve जा रहा है ये, मतलब हम यहाँ से यहाँ जा रहे हैं, ओके, यहाँ से यहाँ जाते हुए इंक्रीजिंग है, तो यहाँ से यहाँ जाते हुए कितना है, यहाँ से यहाँ देखो ये माइनस पाई बाय सिक्स है, ये पाई बाय सिक्स है और ये पाई बाय ट्वेल्व है। हम कहाँ से कहाँ जा रहे हैं, यहाँ से यहाँ जा रहे हैं, इस तरह से, ये डायरेक्शन देखो, यहाँ से जा यहाँ जा रहे हैं, तो ये कैसा फंक्शन है, डिक्रीजिंग है। डिक्रीजिंग फंक्शन में क्या होता है, इनइक्वलिटी चेंज हो जाती है, यहाँ इक्वलिटी चेंज हो जाएगी। आई होप ये स्टेप सबको समझ में आया होगा, ठीक है, ओके। अब देखते हैं कि सेक सेक तो इवन फंक्शन है, तो ये हो जाएगा sec pi by six greater than theta greater than sec theta, sorry greater than sec pi by twelve. ये मुझे एक चीज़ पता चल गई, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, याद रखना ये, ठीक है। मतलब कि sec pi by six greater than sec theta greater than sec pi by twelve. अब सिमिलरली हम टेन थीटा के लिए देखेंगे, ओके। अब सिमिलरली हमें इसी तरह से चेक करना है हमें टेन थीटा के लिए, ठीक है। तो हमारा इंटरवल क्या है, minus pi by six less than theta less than minus pi by twelve, ठीक है, नो प्रॉब्लम। ये हमारा इंटरवल है, यहाँ हमें दिया हुआ है, ओके। चलिए अब आ, अब आप मुझे बताइए कि टेन थीटा है, अप्लाई करता हूँ, ठीक है, दोनों सब हर साइड टेन थीटा यहाँ पे हो जाएगा ten minus pi by twelve. चलिए अब टेन थीटा ये इंटरवल में कैसा फंक्शन है आप मुझे बताइए। अगेन यूनिट सर्कल ड्रॉ किया मैंने, यहाँ पे आ जाएगा हमारा Minus three pi by two और यहाँ पे कहीं पे होगा हमारा pi by six minus pi by six और यहाँ कहीं पे होगा हमारा minus pi by twelve, no problem. यहाँ से यहाँ हम जा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे टेन की वैल्यू होती है माइनस इन्फिनिटी, यहाँ पे टेन की वैल्यू हो जाती है ज़ीरो, ठीक है। तो ये कहाँ से जा रहा है, minus infinity to zero, that means कि इट इज़ इंक्रीजिंग फंक्शन. तो इंक्रीजिंग फंक्शन है तो साइन कैसी रहेगी, सेम की सेम, ठीक है। और यहाँ पे एक और चीज़ आ जाती है कि भैया टेन कैसा फंक्शन है, तो टेन है हमारा ऑड फंक्शन, ठीक है। तो माइनस साइन बाहर दे देगा, minus pi by six, sorry just a second, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, यहाँ पाई बाय सिक्स हो जाएगा, यहाँ माइनस आगे आ जाएगा, यहाँ पे टेन थीटा और यहाँ पे minus ten pi by twelve. I hope ये भी सबको समझ में आया होगा, ठीक है। चलिए अब क्या करना है मुझे, अब मुझे करना है कि यहाँ माइनस साइन है तो माइनस के साथ मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो ये हो जाएगा टेन पाई बाय सिक्स। एक और चीज़ कि अगर माइनस के साथ मल्टीप्लाई करना है तो फिर से इनइक्वलिटी चेंज हो जाएगी, minus tan theta greater than tan pi by twelve, ठीक है। तो ये अल्टीमेटली हो जाएगा मेरा tan pi by twelve less than minus tan theta less than tan pi by six. I hope ये भी सबको समझ में आया होगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट दो स्टेप थे हमारे, इसी पे हमारा पूरा क्वेश्चन टिका हुआ है, ठीक है। आ, हमने कैसे पता किया कि टेन इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग? पहले हमें ये स्टेप पता किया कि ये माइनस पाई बाय सिक्स है, ये माइनस पाई बाय ट्वेल्व है, हमें यहाँ से यहाँ जाना है। तो यहाँ हमने देखा कि माइनस इन्फाइनाइट है, यहाँ जीरो है, तो ये इंक्रीजिंग है। इसी तरह से हमने सेक के लिए देखा कि सेक के लिए यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे वन है, तो यहाँ से यहाँ जाना है, तो मतलब कि सॉरी यहाँ पे सेक क्या था, आ, यहाँ पे सेक एक्चुअली हम ऐसे भी चेक कर सकते हैं, अगर हमें सेक का नहीं पता तो हमें कॉस का तो पता ही है कि कॉस थ्री पाई बाई टू वाले भी जगह पे होता है जीरो, यहाँ पे कॉस क्या हो जाता है जीरो, और यहाँ पे होता है वन। तो कॉस क्या है, कॉस कैसा फंक्शन है आप देखो, कॉस जीरो टू वन जा रहा है, मतलब इंक्रीजिंग है। तो अगर कॉस इंक्रीजिंग है तो सेक क्या हो जाएगा, डिक्रीजिंग हो जाएगा। इस तरह से भी हम पता कर सकते हैं, ठीक है। या फिर हम सेक की वैल्यूज रख के भी पता कर सकते हैं। तो मैंने सेक थीटा और माइनस टेन थीटा दोनों की वैल्यूज हमें पता हो चुकी है ये इंटरवल में किस तरह से मूव हो रही है, ठीक है। अब हम आते हैं हमारे रूट्स पे। ओके, तो अब हमें रूट्स मिल गए हैं। देखिए टेन थीटा के भी हमें मिल गया है कि वो माइनस टेन थीटा या टेन थीटा कौन से इंटरवल में है, ठीक है। तो अब हमें पता करना है कि alpha one beta one alpha two beta two के वैल्यू क्या है, ठीक है। तो हमें पता है कि alpha one comma beta one are roots of which equation, x square minus two x sec theta plus one is equal to zero, ठीक है। और हमने पता भी कर लिए थे उसके रूट्स क्या थे, हमने फाइंड फाइंड आउट कर लिए हैं और वो रूट हमें मिले थे, कहाँ गए वो रूट देखते हैं, sec theta plus और माइनस टेन थीटा, कहाँ ये लिख देते हैं सेक थीटा प्लस और माइनस टेन थीटा, ठीक है। तो अब एक इसमें से होगा हमारा sec theta plus tan theta और एक हमारा होगा sec theta minus tan theta. अब आप मुझे बताओ कि इन दोनों में से बड़ा कौन होगा? बड़ा बट ऑब्वियसली होगा ये वाला, तो ये हमारा अल्फा वन हो जाएगा, ये हमारा बीटा वन होगा, क्योंकि हमें कंडीशन दी है alpha one greater than beta one. कहाँ दी है कंडीशन? कंडीशन हमें दी है क्वेश्चन में, alpha one greater than beta one, ठीक है। चलिए अब आप बोलेंगे कि ये कैसे बड़ा हो गया, तो सेक हमेशा पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव है, माइनस है और टेन ये इंटरवल में नेगेटिव है, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये कुछ बड़ा पॉजिटिव वैल्यू मिलेगा कंपेयर टू दिस, जबकि यहाँ पे प्लस है और टेन थीटा तो नेगेटिव है इंटरवल में, तो ये sec theta minus tan theta हो जाएगा और वो कोई छोटी वैल्यू देगा। आई होप ये चीज़ सबको समझ में आई होगी, ठीक है। तो इसी तरह से हमने डिड्यूस किया कि alpha one is bigger than beta one, condition में दिया था, तो हमारा ये अल्फा वन हो गया और ये बीटा वन हो गया। इसी तरह से हमें दूसरा भी दिया था कि alpha two comma beta two are roots of which equation, x square plus two x tan theta minus one is equal to zero के थे, ठीक है। और वो हमें मिले थे, वो कहाँ गए, देखो हमने फाइंड किया था, ये रहे, वो हमें मिले थे माइनस टेन थीटा प्लस और माइनस सेक थीटा। क्या था वो, माइनस टेन थीटा प्लस और माइनस सेक थीटा, ठीक है। अब यहाँ से दो रूट मिलेंगे again, minus tan theta minus sec theta and minus tan theta plus sec theta. अब इसमें से कौन सा अल्फा टू होगा और कौन सा बीटा टू, इस कंडीशन में से पता करना है, alpha two greater than beta two में से, तो कौन सा हो जाएगा, बट ऑब्वियसली ये जो है sec theta minus tan theta वो मेरा हो जाएगा अल्फा टू और ये मेरा हो जाएगा बीटा टू। क्यों, अगेन सेक थीटा तो पॉजिटिव है, माइनस लिखने के बाद ये टेन थीटा नेगेटिव है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे माइनस साइन है, तो ये अल्टीमेटली क्या हो जाएगा, पॉजिटिव आएगा, और ये वैल्यू तो नेगेटिव ही नहीं आनी है, कोई उसमें संदेह ही नहीं है, क्योंकि ये पॉजिटिव है, माइनस है आगे, ये तो नेगेटिव ही है, ठीक है। तो यहाँ से ये सबको आई आई होप कि ये सबको क्लियर हुआ होगा किस लिए हम लोग इस तरह से ले रहे हैं। तो अल्फा टू बड़ा आना है यहाँ कंपेयर टू बीटा टू, ठीक है। तो हमें अल्टीमेटली चार रूट्स मिल गए हैं, तो अब हम आ, हमारा फाइनल आंसर लिख सकते हैं which is alpha one plus beta two. तो अल्फा वन हमें मिला था sec theta minus tan theta, फिर प्लस लिखने के बाद बीटा टू, बीटा टू मतलब minus tan theta minus sec theta, minus tan theta minus sec theta, ठीक है। तो ये सिंप्लीफाई करने के बाद ये दोनों एक दूसरे को मार डालेंगे तो माइनस आंसर आ जाएगा final, minus two tan theta, this will be my final answer, ठीक है। आई होप ये क्वेश्चन सबको समझ में आया होगा, बहुत ही सुंदर क्वेश्चन था और टफ क्वेश्चन था, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन था। Minus two tan theta is my final answer. फिर से मैं एक बार ओवरव्यू देना चाहता हूँ इस क्वेश्चन का एकदम फटाफट, कि हमें ये इंटरवल दिया था, ठीक है, हमें बोला गया था कि alpha one and beta one are the roots of this equation, तो हमने क्या किया, उसके रूट फाइंड कर लिए। देखो माइनस बी प्लस और minus square root of b square minus four a c by two a, उससे हमने रूट फाइंड किए तो ये मिल गए, ठीक है। उसके बाद हमें बोला गया था कि Alpha two and beta two are the roots of this equation, तो हमने उसके भी रूट्स फाइंड कर लिए। यहाँ तक तो बहुत ही काम ईजी था। फिर हमें बोला था कि हमें क्या फाइंड करना है, अल्फा वन प्लस बीटा टू, और कंडीशन दी थी कि alpha one greater than beta one है और alpha two greater than beta two है, ठीक है। अब हमारा टास्क यही था कि अल्फा वन बीटा वन क्या है, अल्फा टू बीटा टू क्या है, कौन सा कौन सा है, वो हमें फाइंड करना था। तो उसके लिए हमने सेक और टेन थीटा का इंटरवल का यूज़ किया। हमने क्या किया कि कंडीशन हमें दी थी तो उसके ऊपर से हमने फाइंड किया सेक थीटा और आ, का इंटरवल कौन सा होगा, ठीक है। वो हमने कैसे फाइंड किया कि यहाँ फंक्शन इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग, वो देख के कि जो सेक फंक्शन था वो हमारा डिक्रीजिंग फंक्शन था, तो हमने इनइक्वलिटी चेंज कर दी। This is the main important rule that we learn today, ठीक है। कि अगर इंक्रीजिंग फंक्शन है तो इनइक्वलिटी साइन क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। सॉरी, इंक्रीजिंग फंक्शन है तो साइन सेम रहेगी, अगर डिक्रीजिंग फंक्शन है तो चेंज हो जाएगी। यहाँ पे हमने देखा कि सेक था वो डिक्रीजिंग फंक्शन था तो उसकी साइन हमने चेंज कर दी, और टेन था वो कैसा था, इंक्रीजिंग फंक्शन था, उसकी साइन सेम रहने दी, ठीक है। लेकिन अगेन माइनस के साथ मल्टीप्लाई किया तो उसकी भी साइन फिर से चेंज हो गई। तो अल्टीमेटली हमने दो आ, निकाल दिए टर्म्स की यहाँ के यहाँ के बीच में वैल्यू लाई कर रही है, ठीक है। और उसके बाद हमने क्या किया, उसके बाद हमने alpha one and beta one की वैल्यू डिड्यूस कर दी, और फिर लास्ट में alpha one beta one alpha two beta two हमें मिल गया, और लास्ट में हमने क्या किया, दोनों का एडिशन कर दिया, तो मुझे ये आंसर मिला मिल गया minus two tan theta. I hope ये क्वेश्चन सबको समझ में आया होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन था, ठीक है, इसीलिए JEE Advance का क्वेश्चन था। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन देखते हैं जो आया था अगेन JEE Advance 2013 में, ठीक है। ओके, आ, क्या बोला गया है कि three three to the power x is equal to four to the power x minus one, then x is equal to what. हमें एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, और ये बता दूं ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, ठीक है, तो इसमें दो से ज़्यादा आंसर आ सकते हैं। ओके, नो प्रॉब्लम। तो पहले मैं फिर से क्वेश्चन लिख लेता हूँ, three to the power x is equal to four to the power x minus one. जब भी इस तरह से पावर दिया हो तो सबसे बेस्ट ऑप्शन रहता है लॉग लेना, तो लॉग ले लेते हैं, तो यह जाएगा x log three is equal to x minus one log four, ठीक है। अब थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, तो x log three is equal to x log four minus log four, तो ये हो जाएगा log four is equal to, ये उस साइड चला जाएगा तो x common log four minus log three, तो यहाँ से मुझे मिलेगा x is equal to log four. Four को मैं कैसे लिख सकता हूँ, क्योंकि मुझे यहाँ दिख गया कहीं पे भी फोर नहीं है, लॉग टू है, तो मैं इसको फोर को कैसे लिख सकता हूँ, लॉग स्क्वायर, लॉग टू का स्क्वायर, और ये हो जाएगा अगेन लॉग टू का स्क्वायर माइनस लॉग थ्री। अब लॉग टू के स्क्वायर को मैं लिख सकता हूँ टू लॉग टू, यहाँ पे आ जाएगा, ये भी आगे आ जाएगा, तो ये हो जाएगा two log two minus log three, ठीक है। तो I hope ये भी सबको समझ में आया होगा। ये ऑप्शन दिया है हमें क्या, Two log two upon two log two, okay ये ऑप्शन तो कहीं नहीं है, लेकिन हाँ this can be one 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 answer, this can be one answer, okay no problem, इसको मैं मार्क कर लेता हूँ, ठीक है, this can be my answer. यहाँ पे नहीं दिया है, कोई दिक्कत नहीं है, हम इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। इसको मैं नेक्स्ट पेज पे ले जाता हूँ पहले, कोई दिक्कत नहीं है। तो क्या हो जाएगा ये x is equal to मुझे मिल गया है two log two divided by two log two minus log three. अब हर एक टर्म को लॉग थ्री के साथ डिवाइड करता हूँ। ये भी मुझे कैसा पता चला ऑप्शन में से, क्योंकि यहाँ पे मुझे ऑप्शन में दिख गया था बेस थ्री, तो log two with the base three तभी आएगा जब मेरे पास होगा log two by log three. ये प्रॉपर्टी हमने सीखी थी, log a by log b, इसको हम लिखते हैं log a with the base b, ठीक है। तो मैं क्या किएगा, लॉग थ्री से डिवाइड कर दूंगा, तो ये हो जाएगा two log log two by log three, that is log two with the base three. इसी तरह से यहाँ पे log two log two with the base three minus लिखने के बाद वन। तो क्या ये हम ये भी हमारा एक आंसर हो गया। देखो तो क्या ये ऑप्शन में दिया है हमें, लेट्स सी, ये हमें ऑप्शन में दिया है which is option number A, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक एक तो हमारा पहला आंसर हो गया, कोई भी दिक्कत नहीं है। अब ऑप्शन नंबर बी में देखो log three with the base two दिया है, तो मैं क्या करूंगा, यहीं से मुझे पता चल गया कि अब मैं क्या कर सकता हूँ, सारे के सारे के टर्म्स को log two with the base three के साथ डिवाइड कर दूंगा। तो यहाँ पे हो जाएगा टू, ये भी टू माइनस वन अपॉन, ध्यान से देखना, log two with the base three है तो log two divided by log three है, ठीक है। Log two with the base three मतलब log two divided by log three, तो ये क्या हो गया two two minus log three by log two हो जाएगा, log three by log two again log three with the base two. I hope ये भी सबको समझ में आया होगा। तो ये भी हमें ऑप्शन दिया हुआ है, that is option number B. तो ऑप्शन नंबर बी भी मेरा एक करेक्ट आंसर हो गया, ठीक है। और last but not the least, that is option number कौन सा अभी हो सकता है, ये तो ऑप्शन नहीं हो सकता, ठीक है, ये नहीं हो सकता। लॉग सी के लिए हम चेक करते हैं, यहाँ पे बोला है log three with the base four बोला है, फोर, ध्यान से देखना। तो ये भी हमें प्रॉपर्टी पता है, ये लास्ट लेक्चर में हमने सीखी थी प्रॉपर्टी, इसको ही आगे ले जाऊँ, दिस टर्म को मैं अगेन आगे ले जाता हूँ, ठीक है। देखिए ध्यान से देखना, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट पेज ले लेता हूँ। तो ये क्या हो जाएगा, टू अपॉन क्या है ये, two upon two minus log three with the base two. अब सबको वन बाय टू से डिवाइड करता हूँ, तो ये हो जाएगा one one minus one by two log three with the base two. तो ये क्या हो जाएगा, one minus one by one by two है। अब देखो वन बाई टू है यहाँ पे, तो वन बाई टू को मैं यहाँ बेस की पावर में ले सकता हूँ, ठीक है। लॉग टू का square with the base log sorry log three log three with the base two का स्क्वायर, ये जो वन बाई टू है वो यहाँ बेस की पावर में चला जाता है। अगर यहाँ पे टू होता तो वो थ्री की पावर में जाता। ये मैंने लास्ट लेक्चर में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, फिर से एक बार बता देता हूँ आपको, आपके लिए कि अगर लॉग थ्री है, जनरलाइज टर्म में लेते हैं, लॉग ए है with the base b raise to c, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, log a divided by log b to the power c, ठीक है। और यहाँ पे अगर सी आगे आ जाएगा वन बाई सी हो जाएगा, ये सी आगे आ जाएगा तो one by c log a by b, again a by b को लिख सकते हैं log a with the base b, ठीक है। तो इसका मैंने उल्टा किया है, देखो ये जनरलाइज इक्वेशन है, याद रख लो, ये दिमाग में ठुसेड़ दो, सी है ये, ठीक है। तो ये जनरलाइज है, इसका मैंने उल्टा किया, यहाँ वन बाई टू था तो टू को मैं बेस की पावर में ले जा सकता हूँ, तो ये हो जाएगा one minus one upon log three with the base four. I hope ये सबको समझ में आया होगा। तो इसके साथ हमारा एक और ऑप्शन सही हो गया, that is option number C. So हमें हर एक ऑप्शन चेक करने पड़ते हैं, ठीक है, यहाँ पे। तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, डी तो हमारा ऑप्शन नहीं हो पाएगा। तो that is it for this question. और इसी के साथ हमारा Quadratic Equation का भी चैप्टर समाप्त होता है, ठीक है। काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन हमने देखे हैं इसमें। अगर आपको कोई भी डाउट हो या कोई भी इंक्वायरी हो, कोई भी आप क्वेश्चन सॉल्व करवाना चाहते हो तो आप मुझे हमेशा हमारे ईमेल एड्रेस पे ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस मैं फिर से बता दूं, roadtoiit12@gmail.com, ठीक है। इस पर आप ईमेल कर सकते हैं। Till then thank you for watching this video. अगर वीडियो पसंद आया तो Like कर दीजिए, Share कर दीजिए और Comment करना ना भूलें, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।